श्रीक्रेश्न जन भूमी शाही ईद कहा मज़द मामले में सुप्रीम कोट ने मज़द का निरिक्षन करने के लिए आयोक्त नियोक्त करने के बाद इलहबाद उच न्यायले के आदेश पर फलहाल के लिए रोक लगा दी है सुप्रीम कोट के इस आदेश को एक पक्ष के लिए बड़ा जटका माना जा रहा है इससे पहले इलहबाद हाई कोट द्वारा तीन सदसे टीन से सर्वे कराने का आदेश दिये जाने के बाद हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी गई थी हाला कि शीश अदालत ने आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया सुप्रीम कोट में हुई इस सुनवाई के बाद वकील महमूद प्राचा ने बताया कि कोट ने देखा कि याचिका करता की तरफ से याचिका में कुछ साफ नहीं है और वो कोट से चाहते क्या है हमारी जो सुप्रीम कोट में मांग थी कि जो अलाबाद हाई कोट ने ओर्डर किया है कमिशन भेजने का इदगा मस्जिद मत्रा में उसको स्टे किया जाए वो मान लिया लेकिन जो महत्वपून बात है वो यह है कि मानिनिय उच्चितम नियायले ने यह बार-बार अब्जर्व किया आज और ली के जो पेटिशन ने जो अपनी अप्लिकेशन कमिशन के लिए लगाई थी उसमें क्लारिटी नहीं है वो यह कह रही है कि प्रेयर में जो प्रेयर है वो आप अलाव कर दें तो इसके लिए काफी जो ओनेबल सुप्रीम कोर्ट था वो काफी चिंतित था इस बात के लिए किस प्रकार की अप्लिकेशन नीचे लगाई गई जिसमें कोई डिटेल्स नहीं है क् मेरा ऐसा मानना है कि यह इसलिए है कि जो पचास साल तक एक इशू जो सेटल हो चुका तक अदालत से उसमें जो अपने आपको भक्त बताते हैं और नेक्स बेस्ट प्रेंड बताते हैं वो पचास साल तक सोई रहे फिर सड़नली 2021 में उनकी एक बार आख खुली तो यह नी को और यह इपने पास ट्रांसवर करने का जो जो ऑर्डर किया था उसके खिलाव जह हमारी मौजूद है उसके लिए सुनवाई होगी 23 तारिक को उसी दिन इसके लिए भी सुनवाई होगी वहीं दूसरे वकील रीना एन सिंग ने बताया कि हमारा पक्ष रखने में जो भी कमी आ रही है वे हम ठीक करेंगे और सुप्रीम कोट ने किसी भी प्रकार से इलाबाद हाई कोट के ट्रायल पर किसी भी देट थी वो 9th को थी पर Constitutional Bench बैठने की वज़े से हेरिंग नहीं हो पाई थी तो अब कोट ने ये भी मुस्लिम पक्ष ने ये भी अपनी आपतियां जताई के 7-11 की अप्लिकेशन है वो भी पेंडिंग है तो आसरवोच नियाले ने ये कहा कि जो ट्रायल कोट का ओडर है सरवे का सिर्फ उस पे ही कुछ समय के लिए रोक लगाई है जिसमें जो नेक्स्ट वेरिंग है वो अब 23 दिसंबर को होगी और देखे कुछ ऐसे टेकनिकल ग्लिचिस थी जिसको अब शायद हिंदू पक्ष को भी उसमें रेक्टिफाय करने का मौका मिल जाएगा और दूस को अपनी बात को रखने का पूरा मौका हमारे सम्विधान ने दिया है तो वो सब उसका उपयोग कर रहे हैं जी बिल्कुल जो 14 दिसंबर को अलाबाद ने उचने आले का जो सरवे का आदेश था उसको चैलेंज किया था मुस्लिम पक्ष ने और अभी कुछ समय के लिए सर शॉर्ट कमिंग्स रही है टाक्निकल तो वो अब हम उसमें आगे उसको रेक्टिफाय कर लेंगे